हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का r2studyteam पर। तो कैसे हैं आप सभी लोग? चलिए आज हम देखने वाले हैं डाटाबेस एम एस एक्सेस के important question DCA and PGDCA first semester के लिए हैं। आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट question है। टॉप 15 क्वेश्चंस मैं आपको बताऊंगी, जिसके अला-, इन क्वेश्चंस के अलावा आपको और क्वेश्चन करने की जरूरत नहीं है। इनमें से आपको पूरे 10 ही क्वेश्चन आपको paper में देखने को मिलेंगे। अगर आपको 10-15 क्वेश्चन याद भी नहीं हो रहा है तो आप 10 कर लोगे तो भी आपको 8 से 10 क्वेश्चन paper में देखने को मिल जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। बिना देरी के 31 दिसंबर को आपका paper होने वाला है DCA and PGDCA first semester का। चलिए स्टार्ट करते हैं। आप question देख सकते हैं और दोस्तों वीडियो के अंत तक बने रहें। मैं आपको इस वीडियो में इनके आंसर्स भी दिखाने वाली हूँ, तो आप देख सकते हो पूरे आंसर्स हम इनके देखेंगे और पूरा मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी। तो वीडियो के अंत तक बने रहें और वीडियो को एक बार शेयर जरूर कर दें दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। इससे पहले अगर आपने फंडामेंटल और PC package के टॉप 15 क्वेश्चंस वाली वीडियो नहीं देखी तो एक बार जाकर चेक कर लीजिए। अगर आपने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा तो भी आपको पूरे क्वेश्चंस मैं आपको कवर कराऊंगी और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। मैंने जो बताए हैं उनमें से आपको 10 क्वेश्चन ही मिल जाएंगे, 8 से 10 क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे paper में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला question है आपका डाटाबेस। डाटाबेस क्या है, डाटाबेस क्या होता है, इनका आंसर्स भी हम देखेंगे। डाटाबेस क्या है, व्हाट इज डाटाबेस। इसके बाद आपका सेकंड question रहेगा रिलेशनशिप डाटाबेस का यूज क्यों किया जाता है, रिलेशनशिप डाटाबेस का यूज हम क्यों करते हैं, आपका सेकंड question हो जाएगा। इसके बाद आपका थर्ड question आता है निम्न को समझाइए, I D B M S क्या है, मतलब इसका फुल फॉर्म आप देख सकते हैं यहाँ पे, relation database management system I D B M S क्या है। डाटा नॉर्मलाइजेशन क्या है, 95% इंपॉर्टेंट question है, हर बार आप देख सकते हो। डाटा नॉर्मलाइजेशन क्या है, डाटाबेस क्या है, टाइप्स ऑफ रिलेशनशिप, दोनों क्वेश्चन आपको 100% देखने को मिल जाएंगे दोस्तों paper में। टाइप्स ऑफ रिलेशनशिप में आपका आएगा one to one relationship, one to many relationship और मैनी टू मैनी रिलेशनशिप। आपको दे दिया जाता है कि टाइप्स ऑफ रिलेशनशिप बताइए, या इनमें से आपको दे दिया जाता है कि वन टू मैनी का बताइए या मैनी टू मैनी का, आपको नाम भी लिखकर मतलब हेडिंग लिखकर दे दी जाती है। तो आप इन्हें अच्छे से पढ़ लीजिए दोनों question, डाटा नॉर्मलाइजे-, नॉर्मलाइजेशन और टाइप्स ऑफ रिलेशनशिप बहुत ही इंपॉर्टेंट question है, आपको ये 100% करना है, रट लेना है इन दोनों क्वेश्चन को, आपको दोनों ही क्वेश्चन मिलेंगे, आप, अ, paper में जरूर आपको देखने को मिलेंगे। चलिए अगला देखते हैं नॉर्मलाइजेशन के प्रकार। सेकंड question आता है नॉर्मला-, डाटा नॉर्मलाइजा-, डाटा नॉर्मलाइजेशन और नॉर्म अगला क्वेश्चन आता है आपका नॉर्मलाइजेशन के प्रकार और डाटा नॉर्मलाइजेशन की क्या होता है। दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट question है, दोनों में से आपको एक क्वेश्चन मिलेगा। और इसके अंदर नॉर्मल नॉर्मलाइजेशन के प्रकार आप देख सकते हो, डाटाबेस कीज होती हैं जिनमें आपको मिल जाएंगी प्राइमरी की और फॉरेन की। ये इसी का आंसर के अंतर्गत आते हैं, पर इनको आप वो पूछ सकते हैं, अगल भी पूछ लेते हैं कि डाटाबेस कीज बताइए, तो इसमें आपको लिखना है प्राइमरी की और फॉरेन की। इसके बाद आपसे पूछ सकते हैं different between primary key and foreign key, दोनों में से आपको पूछ लिया जाता है। ये आपको प्राइमरी और फॉरेन की दोनों आपको देखने को मिलेंगे paper में। इनमें अंतर पूछ लें या इनको दोनों में को समझाइए, इस तरीके से आपसे पूछ सकते हैं कि निम्न को समझाइए, प्राइमरी की और फॉरेन की आ सकता है, दोनों आते हैं आपको। मैंने इस एक क्वेश्चन को ही आपको डिटेल में इसलिए बताया है ताकि आप कंफ्यूज ना हो। उसमें अगर डाटाबेस कीज पूछा गया है तो ये प्राइमरी और फॉरेन की आएंगी और उनके बीच में अंतर भी पूछ लिया जाता है। तो दोस्तों आपको अच्छे से करना है ये क्वेश्चन। इसके बाद हम अगला क्वेश्चन देखते हैं इसका, एम एस एक्सेस को समझाइए। मैंने आपको बोला था कि किसी भी प्रकार का कोई भी सब्जेक्ट है तो उसमें आपका एम एस एक्सेस का सब्जेक्ट है आपका, तो एम एस एक्सेस को समझाइए। तो उसमें ऑब्जेक्ट पूछ लिए जाते हैं, objects of M S Access. तो ऑब्जेक्ट क्या क्या होते हैं, टेबल, क्यूरी, फॉर्म और रिपोर्ट। ये अपने आप में चारों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप देख सकते हो ये चारों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो कि आपको paper में देखने को मिल जाएंगे। इनमें से हर बार पूछा जाता है how to create table, query और फॉर्म को समझाइए, रिपोर्ट को समझाइए, निम्न को समझाइए करके दे दिया जाता है। क्वेरी, टेबल, फॉर्म, रिपोर्ट चारों ही आपको paper में देखने को मिल जाएंगे। चारों नहीं मिलेंगे तो तीन या दो तो आपको हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेंगे दोस्तों। ऑब्जेक्ट होते हैं जी एम एस एक्सेस के। फिर आता है आपका second, working with M S Access. M S Access में हम किस प्रकार काम करते हैं, तो ये दोनों क्वेश्चन आप एक बार अच्छे से पढ़ लीजिए। ये यहाँ पे होते हैं हमारे पांच क्वेश्चन जो कि आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, आप इन्हें अच्छे से पढ़ लीजिए। आप एक से एक या दो बार पढ़ोगे तो आपको याद हो जाएंगे। इसके बाद आता है आपका छठवां question, how to create table. मैंने आपको अभी बताया था कि ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, हाउ टू क्रिएट टेबल, और सॉरी, और इसी का सेकंड क्वेश्चन है data types of M S Access. M S Access में एम एस एक्सेस में डाटा टाइप्स हंड्रेड प्रतिशत आपसे पूछा जाता है क्या होता है, और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। रिलेशनशिप डाटा डाटाबेस भी पूछ लिया जाता है। ये दोनों क्वेश्चन आप एक बार कर लें। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन आता है क्वेरी एंड फिल्टर को समझाइए। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे अंतर पूछ लिया जाता है, दोनों को समझाइए पूछ लिया जाता है। सिलेक्ट क्वेरी क्या होती है, how to create a simple one table query in M S Access. Hindi medium वाले बच्चे ना घबराएं, आपको मैं हिंदी में इनका ट्रांसलेशन करके बताऊंगी। क्वेरी एंड फिल्टर इनको यही बोलते हैं, को समझाइए, आप हिंदी में लिख लें यहाँ पे, वैसे इंग्लिश में आ जाता है आपका। सिलेक्ट क्वेरी क्या होती है आपको भी हिंदी मीडियम वाले बच्चों को वो इंग्लिश में लिख कर दे देते हैं, इसलिए मैंने लिखा है ताकि आपको समझ में आ जाए। How to create a simple one table query in M S Access. आप एक सिंपल क्वेरी एम एस एक्सेस में मतलब वन टेबल आप एक सिंपल टेबल क्वेरी में कैसे बना सकते हैं एम एस एक्सेस में, क्वेरी के साथ एम एस एक्सेस में किस प्रकार बना सकते हैं, आपका हो जाएगा ये। इसके बाद आपका आता है निम्न को समझाइए करके आपके क्वेश्चन आते हैं, आप सभी लोग जानते ही होंगे। अभी तक अगर आप मेरी वीडियो देख रहे हैं, मैं आपको हर पर हर बार ये टाइप बताती हूँ, क्योंकि आपका एक क्वेश्चन में आप देख सकते हैं यहाँ पे छः टॉपिक, सॉरी सात टॉपिक आपके कवर किए गए हैं। छः से सात टॉपिक आपको एक क्वेश्चन में मिलते हैं, इसलिए आप इन्हें करना ना भूलें। आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है जी। आपसे पाइवोट चार्ट क्या होती है, हंड्रेड प्रतिशत पूछा जाता है। दो तीन साल से लगातार यही क्वेश्चन पूछा जा रहा है। Control button, option button, combo box, check box box और लिस्ट बॉक्स, ये छः आपके इतने इंपॉर्टेंट हैं, इनमें से आपको छः ही paper में देखने को मिल सकते हैं। अलग अलग क्वेश्चन में दे देते हैं वो तीन तीन कर कर। लिस्ट बॉक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, इनके और भी टाइप होते हैं, पर जो इंपॉर्टेंट है मैंने वो आपको बताए हैं। आप अगर सक्षम हैं और भी करने में तो आप ज़रूर कर लें, अगर आपसे हो जाता है याद तो आप कर लें। वैसे मैंने ये छः बहुत ही इंपॉर्टेंट आप, आपके लिए हैं, इन्हें तो आप रट लीजिए, बिल्कुल आपको paper में देखने को मिलेंगे। इसके बाद हम अगला क्वेश्चन देखते हैं जो कि आपका नवा क्वेश्चन है। और दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें बिना स्किप किए हुए। मैं आपको क्वेश्चन मैंने उनकी डिटेल लिखी है अंदर, तो आपको क्वेश्चन ऐसे समझ में नहीं आएंगे, आप क्वेश्चन भी समझ लें। और एक बार इनके आंसर्स मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। हर एक वीडियो में मुझे कमेंट ज़्यादातर देखने को मिलता है कि मैम इनके आंसर्स करवाइए, तो मैं आपको इनके आंसर्स भी बताऊँगी इसी वीडियो में। चलिए देखते हैं how to create form in wizard. दोस्तों एक क्वेश्चन बनता है आपका कि हम फॉर्म को कैसे क्रिएट करें, और एक ये होता है कि विजार्ड में हम किस प्रकार क्रिएट करें, विजार्ड द्वारा हम फॉर्म को किस प्रकार बनाएं। दोनों अलग अलग क्वेश्चन हैं, तो आप दोनों को पढ़ लें। इनके स्टेप्स अलग अलग होते हैं कि फॉर्म को विजार्ड में कैसे बनाएं और नॉर्मल फॉर्म को कैसे क्रिएट करें। तो दोनों को आप पढ़ लें, दोनों में से एक क्वेश्चन आपको paper में देखने को मिल जाता है। और कई बार ऐसा होता है कि विजार्ड के दोनों क्वेश्चन आपको मिल जाते हैं कि how to create form in wizard और how to create form in M S Access, इस प्रकार आ जाता है आपका क्वेश्चन। इसके बाद हम लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपसे मैंने कहा था कि एम एस एक्सेस बहुत छोटा सब्जेक्ट है, तो इसमें हम पंद्रह क्वेश्चन मुझे नहीं मिले, मैंने आपके लिए दस ही क्वेश्चन है, हैं बहुत ही कम क्वेश्चन है। मैं वैसे आपको पंद्रह क्वेश्चन बताती हूँ, पर इस, इस, इस सब्जेक्ट में आपको दस ही क्वेश्चन मिलेंगे, जो कि आपके लिए बहुत ही अच्छी बात है। आपको ज़्यादा क्वेश्चन याद करने नहीं पड़ेंगे, आपके पास टाइम भी नहीं है। आपको इकतीस तारीख को आपका एम एस एक्सेस का paper है, आप अच्छे से पढ़ लीजिए। तो आपका लास्ट क्वेश्चन होता है जे, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्न को समझाइए। Types of report, single and multi report, print a report, export a report, create using report M S in M S Access. तो दोस्तों ये क्वेश्चन है आपका विजार्ड के द्वारा दिया गया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे विजार्ड है।
Create using report wizard in M S Access. तो आप देख सकते हैं इनमें से आपको दो दो मिल सकते हैं टॉपिक, क्योंकि ये हर, कोई सा भी वो उठाकर दे देते हैं आपसे। टाइप्स रिपोर्ट के पूछ लेते हैं तो प्रिंटर रिपोर्ट भी आपसे पूछ लिया जाता है। Create using report wizard in M S Access पूछ लिया जाए या सिंपल मल्टीमीडिया पूछ लिया जाए, तो पांच प्रकार से रिपोर्ट के क्वेश्चन आते हैं। मैंने पांचों लिख दिए हैं। अगर आपसे इनमें से एक याद नहीं हो रहा आपसे तो आप छोड़ सकते हो, पर आपको दो से तीन तो करना पड़ेगा। इनमें से पांचों प्रकार से क्वेश्चन आए हैं paper में, इसलिए मैंने आपको पांचों प्रकार से करवाए हैं। तो ये था आपका दस क्वेश्चन मैंने आपको बताए थे, इनके आंसर देखेंगे हम। आप क्वेश्चन आपने अच्छे से समझ लिए होंगे किस प्रकार है। क्वेरी के अंदर क्वेश्चन पूछा जाता है, क्वेरी संबंधित क्वेरी और फिल्टर, सिलेक्ट क्वेरी, और क्वेरी में किस प्रकार हम टेबल, एक टेबल बना सकते हैं, सिंपल टेबल। तो इस प्रकार क्वेश्चंस मैंने अंदर से लिए हैं। चलिए अब इनके आंसर देख लेते हैं। आप देख सकते हो एम एस एक्सेस का है introduction of D B M S R B R D B M S भी होता है, तो आप इसे अच्छे से कर लें। यहाँ पे आपका आता है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस 2013 एक डाटाबेस को क्रिएट और मैनेज करने का एक प्रोग्राम है जिस जिसका यूज हम डाटा को मैनेज करने के लिए करते हैं। जे जे हो जाएगा आपका डी बी एम एस के लिए हो जाएगा। फिर आता है आपका सेकंड क्वेश्चन जो कि मैंने आपको सबसे फर्स्ट करवाया था, व्हाट इज डाटाबेस. आप इसको छोड़ सकते हैं अगर आपसे नहीं हो रहा तो, पहला ये इंट्रोडक्शन ही है। इसके बाद आता है आपका व्हाट इज डाटाबेस्ड. तो डाटाबेस्ड क्या है? डाटाबेस एक डाटा सिस्टम का स्टोरेज होता है जिसमें हम डाटा को स्टोर करते हैं, जो कंप्यूटर सिस्टम में स्टोर होता है। डाटाबेस अपने यूजर को अपने डाटा को तेज़ी से और आसानी से इंटर करने, एक्सेस करने या विश्लेषण करने हम कह सकते हैं कि अनुमति देता है। ये बहुत ही उपयोगी एलिमेंट है। डाटाबेस इंफॉर्मेशन इकट्ठा करने, मैनेज करने का एक साधन होता है। डाटाबेस लोगों को प्रो, प्रोडक्ट कमांड, कमांड्स या किसी और चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन स्टोर कर सकता है। Database work sorry word processing program या स्पीड सीट आप कह सकते हो। तो कुल मिलाकर डाटाबेस होता है जहाँ पे आप किसी भी चीज़ को स्टोर कर सकते हो, किसी भी प्रकार का डाटा है आपके पास, उसे किसी भी प्रकार की निर्देश कमांड का, का वो यूज करता है। आपको हर एक प्रकार की चीज़ जो कि आपके लिए यूज है, यूजफुल है, आपके लिए ज़रूरी है, आप उसे इकट्ठा कर कर मैनेज कर कर आपको डाटाबेस में मिल जाएगा वो चीज़। तो इसी इसी प्रकार आपको एक क्वेश्चन था। इसके बाद आता है I D B M S क्या होता है, आपका फुल फॉर्म आप देख सकते हो, relation data based management system. तो आपको इसका फुल फॉर्म याद रखना है। I D B M S क्या है, इसका मैं आपको डायग्राम बताऊंगी, आपको डायग्राम बनाकर आना है paper में, आपको ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट देखने को मिल जाएगा दोस्तों, क्योंकि ये हर बार पूछा जाता है I D B M S क्या है, और इसके अंदर भी बहुत सारी डिटेल डिटेल होती है, और इसका मैं आपको डायग्राम भी बताऊंगी। अगर आप डायग्राम बनाते हैं, वैसे तो बच्चे उन्हें मतलब याद भी करेंगे तो भूल जाते हैं और वो बनाकर लिख कर आते हैं। अगर आप डायग्राम बनाते हो तो बहुत अगल हो जाएगा वो, तो एग्जामिनर को लगेगा, कॉपी चेक करने वाले को कॉपी चेक करने वाले को लगेगा कि आपको इसके बारे में जानकारी है, आपने कुछ भी मतलब ऐसे कुछ भी नहीं लिखा, क्योंकि डायग्राम हर कोई नहीं बनाता, उन्हें थोड़ी ना पता है किस प्रकार होता है। वो सिर्फ अगर किसी ने देखा भी है तो वो भूल जाते हैं और वो बनाकर लेके आते हैं। तो आपको इसका डायग्राम अच्छे से रट लेना है, आपको कर कर आना है इसका डायग्राम। अगर आप किसी भी चीज़ पर डायग्राम बनाती हो, चार्ट बनाती हो, तो उससे पता चलता है कि आपको उस चीज़ के बारे में जानकारी है, क्योंकि क्वेश्चन तो बनाकर लिख देते हैं बहुत सारे बच्चे। तो आप इसका डायग्राम जरूर कर लें। आपको मैं इसको पढ़ के बता देती हूँ। I D B M S एक डाटा बेस्ड सिस्टम है जो रिलेशन मॉडल पर आधारित होता है। एक डाटाबेस जिसमें डाटा टेबल के रूप में स्थिर रहता है तथा उस डाटा के बीच रिलेशनशिप भी टेबल में ही स्टोर रहता है। इस प्रकार आपको ये क्वेश्चन रहेगा, अगर आप अपने नोट्स से पढ़ लें, इसमें आपको समझ में ना ही आ रहा हो तो आप देख लें। ये आपका डायग्राम है जिसमें I D B M S में क्या क्या आता है, तो आप इस प्रकार बनाकर आ सकते हैं, बहुत ही अच्छी लगेगा, अच्छा लगेगा आपको कॉपी में। तो आप देख सकते हैं security, language processing, process control करना, स्टोरेज मैनेजमेंट करना, और इन पॉइंट से आप I D B M S का दो से तीन पेज आसानी से भर सकते हो। मैंने बहुत कम बता दी, तीन से पाँच पेज आप भर सकते हो, क्योंकि आप टॉपिक देख सकते हो, transition control, distributing control, lock management, memory management आप देख सकते हो। तो आपको कितने टॉपिक मिल गए यहाँ से जिस पे आप लिख सकते हो। इसके बाद आता है आपका वाई यूज रिलेशनशिप डाटाबेस। आप देख सकते हो कि हम डाटाबेस, रिलेशनशिप डाटाबेस का यूज क्यों करते हैं। I D B M S relation database model पर आधारित होता है, जिसमें डाटा को रो और कॉलम के बीच में डाटा को स्टोर करते हैं। आप देख सकते हैं हम किसी भी टेबल में, टेबल किससे बनी होती है, रो और कॉलम से बनी होती है, तो हम डाटा भी रो और कॉलम के बीच में ही स्टोर करेंगे। और डाटाबेस में एक या एक से अधिक टेबल के बीच रिलेशनशिप डाटा के रूप में स्टोर किया जाता है। I D B M S का यूज मेन कारण के लिए किया जाता है। जैसा कि आप देख सकते हैं डाटा को टेबल के रूप में उपलब्ध करता है। मैंने आपको बताया रो और कॉलम में मतलब टेबल के रूप में करता है स्टोर, और इसमें डाटा को रो और कॉलम रो और कॉलम में रखा जाता है, सिक्योर रूप से रखा जाता है। फिर इसके बाद आता है आपका प्राइमरी और सेकेंडरी की। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको paper में देखने को मिलेगा हंड्रेड परसेंट, क्योंकि प्राइमरी और फॉरेन की बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका एम एस एक्सेस का। तो आप इसे पढ़ लें। प्राइमरी की होता क्या है। प्राइमरी की एक टेबल में प्रत्येक रिकॉर्ड को यूनिक रखने के लिए की जाती है। इस की के एट्रीब्यूट्स कभी चेंज नहीं किए जाते नहीं की जाती। जैसा कि एक व्यक्ति का एड्रेस प्राइमरी की का पार्ट नहीं हो, होना चाहिए, परंतु एम्प्लॉय कोड चेंज नहीं किया जा सकता जब तक वह व्यक्ति उस संस्था को ना छोड़े। प्राइमरी की कहलाता है। इसमें आपको प्राइमरी चीज़ हम रहेंगी कि हम पहली किसी भी चीज़ को सिक्योर रखने के लिए किस टेबल में केवल एक प्राइमरी की होती है जो चीज़ों को एक अंदर और सिक्योर रूप से रखती है, अधिक फील्ड हो सकती हैं इसके अंदर। एक टेबल में स्टोर करके प्रत्येक रिकॉर्ड को स्पेशल रूप से पहचानती है प्राइमरी की। आप इसे अच्छे से पढ़ लें, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, पूरा पढ़ लें, नहीं वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। ये आप देख सकते हो, ये है आपका। इसके बाद आता है आपका, इसके बाद आपका आता है सेकंड फॉरेन की। फॉरेन की का यूज एक टेबल से दूसरी टेबल के साथ रिलेशनशिप को स्थापित करने के लिए किया जाता है। इसका ये मेन पॉइंट है कि एक टेबल से दूसरी टेबल के बीच रिलेशन बनाया जाता है फॉरेन की के द्वारा, अर्थात एक टेबल की लिंक दूसरी टेबल से जोड़ जोड़ी जाती है, बना इसके साथ बनाने में किया जाता है। जैसे हम स्टूडेंट के नाम से एक डाटाबेस क्रिएट करना चाहते हैं तो इस डाटाबेस में स्टूडेंट तथा कोर्स के नाम से दो टेबल क्रिएट की जाती हैं। एक टेबल में एक या एक से अधिक फॉरेन की हो सकती हैं। एक फॉरेन की में वे वैल्यू होती हैं जो किसी दूसरे टेबल की प्राइमरी की में वैल्यू रखी जाती हैं। आप इसे अच्छे से पढ़ लीजिए। इसका डायग्राम आप देख सकते हैं यहाँ पे किस प्रकार प्राइमरी की और फॉरेन की होती हैं। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें और आपको ये बनाकर आना है। आप एक दो बार बनाकर देख लें इसे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। कुछ नहीं, उसमें डिटेल भर रहे हैं डिपार्टमेंट से अगर एम्प्लॉयज़ कुछ भरता है तो प्राइमरी क्या होता है और फॉरेन क्या होता है तो उसका बताया गया है इसमें। आप इसे अच्छे से कर लें। इसके बाद आता है डिफरेंट बिटवीन प्राइमरी और फॉरेन की, जो स्टेप दी गई हैं, मतलब पॉइंट्स हैं कुछ, आप एक बार ज़रूर पढ़ लें। प्राइमरी की तो इसका रहेगा आपका प्राइमरी की एक कॉलम या कॉलम का सेट होता है जो टेबल में एक रो को यूनिक बनाती है। टे, एक टेबल में सिंगल प्राइमरी की होती है। हमने अभी देखा था कि एक टेबल में प्राइमरी की सिंगल होगी पर फॉरेन की एक या एक से अधिक हो सकती हैं। प्राइमरी की यूनिक होती है, प्राइमरी की नील नहीं हो सकती, मतलब खाली नहीं हो सकती। प्राइमरी की को प्रेजेंट सॉरी प्राइमरी की को पेरेंट्स हैं, पेरेंट्स की के नाम से भी जाना जाता है। इसके बाद आपका रहेगा फॉरेन की। फॉरेन की एक कॉलम या कॉलम या कॉलम का सेट होता है जो कि दूसरे टेबल के साथ एक प्राइमरी की है कैंडिडेट को रेफर रेफर करता है। इसके बाद आपका सेकंड आएगा, एक टेबल में एक से अधिक फॉरेन की हो सकती हैं पर एक एक टेबल में प्राइमरी की एक ही होगी, फॉरेन की एक से अधिक हो सकती है। प्राइमरी की रहेगा, जैसा कि आप समझ सकते हैं कि एग्जांपल के द्वारा इसे पेरेंट्स की कहा जाता है, मतलब पेरेंट्स आपके एक ही रहेंगे, माता पिता आपके एक ही रहेंगे, पर बच्चे आपके बहुत हो सकते हैं, माता पिता के बच्चे बहुत हो सकते हैं। तो इस प्रकार आप कर सकते हो कि प्राइमरी की एक होगी एक टेबल में और फॉरेन की बहुत हो सकते हैं, मतलब आपके पेरेंट्स एक ही होंगे पर आपके बहन भाई सिस्टर ब्रदर हो सकती हैं, ज़्यादा हो सकते हैं, एक हो सकता है, दो हो सकते हैं। तो इस प्रकार आप याद कर सकते हो। इसके बाद आपका रहेगा फॉरेन की नील हो सकती है, ये भी नील हो सकती है और प्राइमरी की खाली नहीं हो सकती, निल मतलब खाली नहीं हो सकती प्राइमरी की, पर फॉरेन की खाली हो सकती है। फॉरेन की चाइल्ड की के नाम से जाना जा सक, जाना जाती है। देखो बहुत अच्छा एग्जांपल है, आप इससे करने कि प्राइमरी की को चिल्ड्रन की कहा जाता है और सॉरी फॉरेन की को चिल्ड्रन की कहा जाता है और प्राइमरी की को पेरेंट्स की कहा जाता है। तो पेरेंट्स एक ही होते हैं, चिल्ड्रन बहुत सारे हो सकते हैं बच्चे, तो इसलिए फॉरेन की भी बहुत सारी हो सकती हैं। इसके बाद आपका सेकंड question आता है रिलेशनशिप इन डाटाबेस। डाटाबेस में रिलेशन, रिलेशनशिप क्या होता है, तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेते चलें इनका। डाटाबेस के संदर्भ में रिलेशनशिप एक ऐसी स्थिति है जो दो रिलेश-, रिलेशन डाटाबेस टेबल के बीच मौजूद होती है। जब एक टेबल में एक फॉरेन की होती है तो दूसरे टेबल की प्राइमरी की का संदर्भ होती है। रिलेशनशिप अलग अलग डाटा आइटम्स को जोड़ने के लिए किया जाता है। एक टेबल से दूसरे टेबल से कनेक्ट करने के लिए रिलेशनशिप इन डाटाबेस का यूज किया जाता है। टाइप्स ऑफ रिलेशनशिप बहुत ही इंपॉर्टेंट मैंने आपको बताया था कि इसमें होता है वन टू वन रिलेशनशिप, एक व्यक्ति के द्वारा दूसरे व्यक्ति तक, वन, वन टू मैनी मतलब एक व्यक्ति से एक व्यक्ति के द्वारा रिलेशनशिप। सेकंड रहेगा एक व्यक्ति से बहुत सारे व्यक्ति के साथ और बहुत सारे से बहुत सारे तक, तो मैनी टू मैनी रिलेशनशिप तीन प्रकार का होता है ये। हंड्रेड परसेंट आपसे पूछा जाता है paper में, रिलेशनशिप से question आता है, डाटा टाइप्स आ जाता है, डाटा टाइप्स रिलेशनशिप या टाइप्स ऑफ रिलेशनशिप, दो question आपके हंड्रेड परसेंट आपको देखने को मिलेंगे। तो इनका आप जरूर कर लें कि वन टू वन क्या होता है, वन टू मैनी क्या होता है और मैनी टू मैनी क्या होता है। ये आपका रहेगा डायग्राम किसका है, ये वन टू मैनी का है, आप इसको अच्छे से कर लें। देखिए कोर्स आईडी ये आप सक-, देख सकते हैं, फोर नेम एड्रेस ये आपका इस प्रकार हो जाएगा। इसके बाद आता है आपका ये आता है मैनी टू मैनी रिलेशनशिप, इसमें आपका इसके बाद आता है आपका एम एस एक्सेस क्या है, मतलब introduction of M S Access, ये आप इसको कर लें। डाटाबेस डेवलपमेंट, डेवलपमेंट के लिए एम एस एक्सेस दो हज़ार तेरह एक इम्पोर्टेंट पावरफुल प्लेटफॉर्म है जिसमें माइक्रोसॉफ्ट कंपनी, जिसे माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने बनाया है, ये एक डाटाबेस एप्लीकेशन है, सॉफ्टवेयर है जिसके माध्यम से किसी भी कंपनी, संस्था आदि के बारे में हम ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी इकट्ठा कर सकते हैं तथा बाद में इंफॉर्मेशन जो संस्था से संबंधित है वो उसे प्राप्त कर सकते हैं। एम एस एक्सेस को कलेक्शन ऑफ डाटाबेस भी कहा सक-, कहा जा सकता है। इंफॉर्मेशन हम यहाँ से इकट्ठी करते हैं इसलिए कलेक्शन ऑफ डाटाबेस कहा जा सकता है। तो आपका ये था। इसके बाद आपका आते हैं objects of M S Access. तो आपका टेबल, क्वेरी, फॉर्म, रिपोर्ट, अगर आपको एम एस एक्सेस में ये देखने को नहीं मिला तो फिर कुछ आपका paper में कुछ बचेगा ही नहीं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है टेबल, क्वेरी, फॉर्म, रिपोर्ट। आपको टेबल तो, अ, स्टार्टिंग से ही फंडामेंटल से देखने को मिल रही होगी, पर यहाँ पर टेबल, क्वेरी और फॉर्म रिपोर्ट हर बार पूछी जाती है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आप इसे एक अच्छे से कर लीजिए। आप टेबल जी है आपके, आपका यहाँ पे आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
टेबल एक ऑब्जेक्ट है जिसका यूज़ डाटा को डिफाइन और स्टोर करने के लिए किया जाता है। हम टेबल बनाते हैं किसी चीज़ की, क्यों बनाते हैं कि हमें वो अच्छे से व्यवस्थित रूप से स्टोर करना होता है, तो टेबल के द्वारा हमें समझ में आ जाता है। जब हम एक न्यू टेबल बनाते हैं तो M S Access on field को डिफाइन करने को कहता है, जिसे हम कॉलम हेडिंग भी कहते हैं। विभिन्न प्रकार के रिकॉर्ड के कलेक्शन को टेबल कहा जाता कहा जाता है, जिसमें हम बहुत प्रकार का डाटा कलेक्ट करके रख रख सकते हैं, टेबल होता है। क्वेरी क्या होता है? अगर हम सिंपल लैंग्वेज में क्वेरी को समझना चाहते हैं तो क्वेरी का अर्थ होता है क्वेश्चन एंड डाउट्स। मतलब जहाँ पे क्वेश्चन होता है वहाँ पे डाउट होता है। तो अगर हमको किसी भी चीज़ से संबंधित डाउट और इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत है, उस पर्सन से जो क्वेश्चन पूछ पूछते हैं तो वह क्वेरी कहलाता है। आप बहुत अच्छी समझ गए होंगे कि क्वेरी का सीधा सा अर्थ है क्वेश्चन एंड डाउट। आपको का, आपको किसी भी प्रकार का डाउट है, आपको उसके बारे में जानकारी चाहिए तो आप वो क्वेश्चन पूछते हो, वो क्वेरी कहलाता है। तो आप लोग समझ गए होंगे क्वेरी क्या होता है। फॉर्म, आप सभी लोग किसी भी ना किसी प्रकार का फॉर्म भरते हैं, वही फॉर्म है ये। ये एम एस एक्सेस का तीसरा और महत्वपूर्ण ऑब्जेक्ट है। दोस्तों याद रखें ऑब्जेक्ट है ये। आपसे पूछ लिया जाता है कि ऑब्जेक्ट बताइए एम एस एक्सेस के ऑब्जेक्ट्स। यहाँ पे आपसे पूछ लिया जाए ऑब्जेक्ट्स ऑफ एम एस एक्सेस। आपको पता है टेबल क्वेरी फॉर्म रिपोर्ट क्या होता है, पर आपको ये पता नहीं कि जी ऑब्जेक्ट हैं, एम एस एक्सेस के ऑब्जेक्ट हैं, तो आपको समझ में ही नहीं आएगा कि क्या क्वेश्चन लिखना है, आप दूसरा क्वेश्चन लिख के आओगे। बहुत बार ऐसा हो जाता है कि आप क्वेश्चन को पत, समझ नहीं पाते कि क्वेश्चन पूछना क्या चाहता है, और आपको वो क्वेश्चन याद होते हुए भी आप लेकिन नहीं पाते हैं। तो आप क्वेश्चन को अच्छे से ज़रूर पढ़ लें। मैंने आपको क्वेश्चन भी दो तीन तरह के बताए हैं किस प्रकार से आपसे पूछा जाता है, और उसकी मतलब क्वेश्चन की हेडिंग बताइए और उसके अंदर की डिटेल भी आपसे पूछ ली जाती है कि प्राइमरी की बताइए, तो आप समझेंगे प्राइमरी की क्या होता है, तो वो क्या है वो भी आपको पता होना चाहिए, किसका पार्ट है प्राइमरी की और फॉरेन की। तो चलिए फॉर्म देख लेते हैं। फॉर्म है एम एस एक्सेस का तीसरा और महत्वपूर्ण ऑब्जेक्ट है। इसके द्वारा हम डाटा को डाटाबेस में स्टोर करते हैं, प्रिंट करा सकते हैं, लेकिन मुख्यतः एम एस एक्सेस में फॉर्म का यूज इनपुट करने के लिए किया जाता है। इसके बाद आपका आ जाता है रिपोर्ट क्या है। एम एस एक्सेस में रिपोर्ट एक ऑब्जेक्ट है जिसका यूज आउटपुट को प्राप्त करने के लिए किया जाता है। फॉर्म का इनपुट के लिए प्राप्त करने के लिए किया जाता है और रिपोर्ट का आउटपुट प्राप्त करने के लिए किया जाता है। आप ध्यान रखना, रिपोर्ट डाटा डाटा को एक साथ डिस्प्ले और प्रिंट करने के लिए यूज करती है। रिपोर्ट में हम एक समान डाटाबेस को, एक समान डाटाबेस को कई लेआउट और, और फॉर्मेटिंग में देख सकते हैं। एक्सेस में रिपोर्ट हमारे द्वारा बनाई जाती है, किसी भी दूसरी रिपोर्ट की तरह है। रिपोर्ट हमारे डाटाबेस को इन्फॉर्मेशन को एक इफेक्ट टेबल और इजी रीड करने के लिए मैनेज कर सकती है। रिपोर्ट को हम किसी एक को शेयर भी कर सकते हैं।
किसी दूसरी सॉरी रिपोर्ट को हम किसी दूसरे को शेयर भी कर सकते हैं। रिपोर्ट को हम सिंगल या मल्टीपल कॉलम में बना सकते हैं। तो यहाँ पे होता है आपका ये कंप्लीट। मैंने कुछ क्वेश्चंस के आपको आंसर बताए थे, कंप्लीट क्वेश्चंस के आंसर तो नहीं बताए, पर कुछ क्वेश्चंस के जो कि आपके आने की संभावना ज़्यादा है उन क्वेश्चंस के मैंने आपको आंसर बताए हैं। अगर बाकी के क्वेश्चंस के आपको आंसर चाहिए तो कमेंट में ज़रूर बताइए। और दोस्तों मैंने आपको D C and P G D C first semester के तीनों सब्जेक्ट के टॉप फिफ्टी क्वेश्चन करवाए। मैंने आपको फंडामेंटल में पंद्रह क्वेश्चन बताए हैं। अगर आपने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा, आप पहली बार ही क्वेश्चन फंडामेंटल उठा रहे हो तो उसमें आप पंद्रह क्वेश्चन हैं, उनमें से आप अगर दस भी क्वेश्चन कर लेते हैं तो विश्वास कीजिए आपको क्वेश्चन वहाँ पे सात से मतलब आठ से दस क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। आप कहीं वो थोड़े घुमा कर भी दे सकते हैं आपको क्वेश्चन। मैंने आपको पहले बता दिया, मैंने जो शब्द लिख दिया या जो क्वेश्चन टॉपिक लिख दिया, मैंने रिलेशनशिप आपको क्वेश्चन में दिया है तो रिलेशनशिप वो किसी भी प्रकार से पूछ सकते हैं, आपको उसी प्रकार संबंधित पूछ लेते हैं। वो क्वेश्चन आपको सेम टू सेम क्वेश्चन देखने को थोड़ा घुमा कर देंगे, वो सेम टू सेम ऐसे नहीं रखेंगे वो। तो आप क्वेश्चंस को अच्छे से पढ़ें, उनके आंसर्स को अच्छे से पढ़ें और अच्छे से मेहनत कीजिए। आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है, आपका सत्ताईस से ही पेपर स्टार्ट होने वाले हैं। फंडामेंटल के मैंने आपको चौदह क्वेश्चन बता दिए हैं, पीसी पैकेज के मैंने आपको चौदह क्वेश्चन बताए थे और एम एस एक्सेस के मैंने मात्र दस क्वेश्चन बताए हैं। तो आपको पता है कि आपके बहुत ही कम क्वेश्चन है। मैंने एक एक सब्जेक्ट में अगर ये आप में मैंने बताए जो क्वेश्चन आप कर लेते हैं तो आप पास ही नहीं, फर्स्ट डिवीजन से भी अच्छे आपको सेवन सेवेंटी फाइव से एट्टी परसेंट आपकी बन जाएगी अगर आप इन क्वेश्चंस को कर लेते हो। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनसे संबंधित ही आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया तो दोस्तों वीडियो को शेयर जरूर कर दें, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आपको इसी प्रकार की और वीडियो का अपडेट मिलती रहे। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।